हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Vivek this side from FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। एंड कल हमारा सीए डे था एंड GST डे भी था, दोनों की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। थोड़ा सा मैं लेट हो गया उसके लिए I am really sorry. But एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ICAI की तरफ से किया गया। ICAI ने CA GPT list launch की है, जहां पर आप Taxation से रिलेटेड, अकाउंटिंग से रिलेटेड, ऑडिटिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को ग्रैप्स कर सकते हैं CHAT GPT की हेल्प से। ये जो इंटीग्रेशन है ना, ऊपर से देखने में तो लगता है कि सब एआई में घुस रहे हैं, तो सीए इंस्टीट्यूट भी घुस गया, बट जब इसका मैंने प्रैक्टिकल यूज़ देखा तो it is really helpful for a tax professional, for a accountant and specially for our chartered accountants. So किस तरीके से आपको इसका प्रैक्टिकल यूज़ करना है वो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। Without any further do start करते हैं आज के सेशन को। सो गाइस, आपको सबसे पहले इस लिंक पे जाना है और अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। beta version अभी लॉन्च हुआ है, बट beta version के अंदर थोड़ी बहुत आपको हो सकता है इन्फॉर्मेशन इधर की उधर भी मिल जाए, जो कि मैं डिस्कस करूंगा, because I am going to show you some examples कि किस तरीके से आप प्रैक्टिकली इसका यूज़ करेंगे अपनी डे टू डे लाइफ के अंदर और कैसे ये बहुत हेल्पफुल टूल है जो कि नॉर्मल CHAT GPT में आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपका CHAT GPT ओपन हो जाएगा। अब एक बार तो देखने के लिए आपको लगेगा कि सर ये वही तो है हमारा नॉर्मल वाला CHAT GPT, बट ये वो नहीं है, उससे बहुत ही एडवांस वर्जन है। बेसिकली यहाँ पर इंटीग्रेशन किया है ICAI CA institute ने। क्या किया, CHAT GPT को लिया और उसके पास जो कंटेंट अवेलेबल है उसका इंटीग्रेशन कर दिया। अब ये इंटीग्रेशन सुनने में तो आपको बहुत ही लग रहा होगा नॉर्मल सा इंटीग्रेशन है, बट इतना इम्पैक्टफुल इंटीग्रेशन है ना, यहाँ से आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। देखिए, मैं जब से CHAT GPT आया तब से इसका यूज़ कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छा टूल है। चाहे रिप्लाई की ड्राफ्टिंग करनी हो, चाहे कुछ कैलकुलेशन करनी हो, बहुत जगह बहुत अच्छी तरह हेल्प करता है। बट जब बात आती है लेटेस्ट अपडेट्स की ना, तो लेटेस्ट अपडेट इसको मिलती नहीं है। बट ये जो ICAI का CHAT GPT टूल है, ये आपकी हेल्प करेगा स्पेसिफिकली उस डोमेन के अंदर जो एक्सपर्ट नॉलेज है वो आपको यहाँ से मिल जाएगी। पहले मैं क्लैरिफाई कर देता हूँ, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी नहीं होगी, बट येस आपकी हेल्प ज़रूर ये करेगा। जैसे दो टूल मैंने यहाँ पर ओपन किए हैं, एक GST का टूल है एंड दूसरा टूल हमारा डायरेक्ट Taxation का है। तो पहले मैं आपको GST के टूल पे बताता हूँ किस तरीके से, कुछ एग्जांपल लेके चलते हैं। जैसे हम GST रेट सर्च करते हैं, what is GST rate on, बताइए किसका GST रेट आपको सर्च करना है। लेट्स सपोज GST रेट हमको चाहिए पेपर का, पेपर का GST रेट बताओ सर हमको। लेट्स सी कितना कंसाइज हमको ये पेपर का GST रेट बताता है यहाँ पर।
The GST rate on paper product can vary depending upon the product. Standard printing paper पे 12% होगा, न्यूज़पेपर के ऊपर वो 5% होगा, रिसाइकल्ड पेपर के ऊपर 5% होगा। ठीक है सर, मुझको एच एस एन कोड भी बता दो। अब ये सारी चीज़ें जब आप गूगल पर सर्च करते हो ना, दिल पे हाथ रख के बोलना, आपको अच्छे से आंसर नहीं मिल पाता वहाँ पर, बट यहाँ पर आपको एक, अ, डिफाइंड आंसर मिल रहा है, तो उसकी हेल्प से आप जो है अपना काम कर सकते हैं। H S N code for newspaper बताइए भाई, न्यूज़पेपर के लिए मुझे एच एस एन कोड बता दो। H S N code newspaper के लिए, जो आपने न्यूज़पेपर लिखा जिस पे 5% GST है, 490210 जो है वो newspaper journal periodicals appearing at least 4 times a week, और उसके अलावा जो न्यूज़पेपर जर्नल एंड पीरियोडिकल्स होते हैं वहाँ 490290, तो 6 डिजिट का इसने एच एस एन कोड हमको यहाँ पर ला करके दे दिया। अगर आपके लिए इनवॉइसिंग मैंडेटरी है तो 6 डिजिट का आपको यहाँ पर एच एस एन कोड भी चाहिए होता है, जो कि यहाँ पर मुझे बहुत ही कन्वीनियंटली यहाँ पर दे दिया है इसने। चलिए मैं H S N code search करता हूँ जी। एच एस एन कोड बताइए मेरे को फॉर जैगरी। जैगरी की स्पेलिंग यही होती है, I don't know, इतना समझदार तो होगा, स्पेलिंग तो वो कर लेगा जज। जैगरी गुड़ का एच एस एन कोड बताइए जी। गुड़ का एच एस एन कोड आपका 1701 और 8 डिजिट का यहाँ पर बता रहा है। भाई साहब I am impressed, I am impressed. One seven zero one, one three और वन जीरो। केन जैगरी जो होती है, यानी शुगर केन जैगरी, गुड़ जिसको बोला जाता है, उसके लिए इसने बताया 1310 और 1410। अदर टाइप ऑफ जैगरी भी होती है, मुझे उसका आइडिया भी नहीं है, खैर मुझे तो गुड़ वाली जो जैगरी होती है उसका आइडिया है। तो ये उसका एच एस एन कोड आ गया। अच्छा ठीक है, एक काम करो, मुझे उसका GST रेट बताओ। GST रेट फॉर, अब एक चीज़ मैं क्लैरिफाई कर देता हूँ, 100% एक्यूरेसी इसमें नहीं हो सकती, हो सकता है थोड़ा बहुत 19-20 हो, तो आपको एक बार सेकंड सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन से भी चेक ज़रूर कर लेना है। अब इसका मुझे GST रेट बता दो जी, इस वाले एच एस एन कोड का, फॉर एच एस एन है ना, इसका आ, कितना GST रेट मुझे यहाँ पर अप्लाई करना है। ये डे टू डे आपको कन्फ्यूजन आती होगी, आप कहीं से पूछते होगे, कहीं से पूछते होगे, तो 5% बता रहा है जी इस वाले कोड का आपको, this is specified in the GST circular notification concerning the classification. अब यहाँ पर सी इंस्टीट्यूट ने किया क्या है ना, जितने भी नोटिफिकेशंस हैं, जितने भी सर्कुलर्स हैं, उन सबका क्या बना दिया, एक उन सभी को इंटीग्रेट कर दिया यहाँ पर CHAT GPT से, तो आपको इजीली वहाँ पर आंसर मिल जाएगा। अच्छा एक काम करते हैं, CHAT GPT में जो सबसे बड़ी दिक्कत आती है ना, उसमें लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन नहीं आती है। जो नॉर्मल CHAT GPT होता है उसमें जब आप सर्च करोगे तो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिलती। कोई लेटेस्ट सर्कुलर आया है, कोई लेटेस्ट नोटिफिकेशन आई, वो आप सर्च करोगे वो आपको नहीं मिलेगी। एक काम करते हैं, एक सर्कुलर अभी अभी एक क्या बहुत सारे सर्कुलर आए हैं फिफ्टी थर्ड काउंसिल मीटिंग के बाद में, एक सर्कुलर सर्च करके देखते हैं क्या मुझे सर्कुलर का आंसर यहाँ पर मिलता है या नहीं मिलता है। एक्सप्लेन सर्कुलर नंबर 211 by 2024 dated 26 June 2024। अब ये सर्कुलर जो था वो टाइम लिमिट इसने क्लैरिफाई किया था, आरसीएम के ऊपर आईटीसी लेने की टाइम लिमिट क्या है। तो देखते हैं किस तरीके से, इस पर मैंने वीडियो भी ऑलरेडी बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पर देख सकते हो, ठीक है। इसको देखते हैं, एक अपडेट दे देता हूँ आपको। टैक्स ऑडिट का कोर्स मैं बनाने की सोच रहा हूँ, यूट्यूब पे भी काफ़ी सारी टैक्स ऑडिट की वीडियोस मैं डालने वाला हूँ, बट एक कंडीशन है, इस वीडियो पे हज़ार लाइक्स चाहिए मेरे को। सब्सक्राइब करो सबसे पहले तो, लाइक करो। फ्री में आपको सब कुछ मैं देता हूँ, आपसे एक चीज़ एक्सपेक्ट करता हूँ जो कि आपके लिए भी फ्री है, क्या? सब्सक्राइब करना, लाइक करना। हज़ार लाइक्स इस पर करवा दो। एक महीने का टाइम पड़ा हुआ है, जुलाई के लास्ट में, अगस्त के फर्स्ट वीक में आपको टैक्स ऑडिट की ढेर सारी वीडियोस दे दूंगा अपने चैनल पर, बट आपको एक काम करना है, लाइक ज़रूर करना है। चलो आओ एक्सप्लेन करो भाई सर्कुलर, chat GPT बताओ, एक्सप्लेन करो सर्कुलर। नाउ यहाँ पर सर्चिंग माय नॉलेज, देखते हैं कि ये सर्कुलर एक्सप्लेन कर पाता है ये नहीं या नहीं कर पाता है। करने दो इसको सर्च। अच्छा मैं एक काम करता हूँ, यही सर्कुलर, बिकॉज ये सर्कुलर बहुत नया सर्कुलर है, अभी आया है एक हफ्ते पहले। चलो ये तो एक्सप्लेन कर रहा है। Let me do one more thing, मैं एक बार नॉर्मल chat GPT में जाता हूँ और लेट मी सी कि क्या नॉर्मल chat GPT इस लेटेस्ट सर्कुलर को एक्सप्लेन कर पाता है या नहीं कर पाता है। कर रहा है, पॉसिबली नहीं कर पाया भाई, नहीं कर पाया भाई। <laughs> नॉर्मल chat GPT ने बोल दिया है मेरे बस का नहीं है भाई, ये रेगुलरिटी अथॉरिटी फलाना ठिकाना, ये हवा हवाई बातें घुमा रहा है। सर्कुलर में क्या है, इसने एक पॉइंट भी नहीं बताया। नॉर्मल chat GPT तो बोल गया आपका। अब आ जाओ अपना chat GPT जो C N C, C A G P T जिसको बोला जा रहा है बेसिकली, और मेरे को लग रहा है इसने बिल्कुल करेक्टली यहाँ पर एनालाइज कर दिया है। इशू क्या एड्रेस किया गया है, ambiguity on determining the relevant financial year for ITC claiming on supply receive from unregistered supplies, और बहुत ही ईजी लैंग्वेज में यहाँ एक्सप्लेन किया हुआ है ना। Field formation and different interpretation, relevant financial year यहाँ इसने बता दिया, कंडीशन फॉर आईटीसी अवेलमेंट यहाँ बताई है, implementation purpose, the circular aim to provide a uniform interpretation of 16(4 across all field formation uh, for availing ITC on RCM supply for from unregistered person. And uh, जो मेन पॉइंट था इसने वो एक्सप्लेन किया। Let me see, uh, there was ambiguity in determining the relevant financial year for which I, uh, ITC claim on supply received from unregistered person. The financial year for availing ITC under section 16(4 is the financial year in which the invoice issue. हाँ भाई कर दिया क्लैरिफाई। ये देखो बहुत ही समराइज वे में क्लैरिफाई कर दिया इसने, क्लैरिफिकेशन जो प्रोवाइडेड है इसके अंदर इसने क्लैरिफाई कर दिया है। I am really impress. Normal chat GPT बोल गया, but C A G P T good to go. अभी तक तो मेरी तरफ से थम्स अप है भाई आपके लिए।
That is the exact information जो कि उस सर्कुलर के अंदर थी, जो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया, आप वीडियो चेक कर सकते हो और वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ CHAT GPT दे देता है। देखो दिक्कत पता है क्या होती है Taxation में, आप गूगल पे रिलाई क्यों नहीं कर सकते हो? Because Google पे जो ब्लॉग्स होते हैं ना, हो सकता है आपने आज एक चीज़ सर्च मारी कि भाई ई इनवॉइसिंग की लिमिट क्या है, अगर वो ब्लॉग पाँच साल पुराना है तो आपको हो सकता है वो लिमिट पचास करोड़ की मिले, सौ करोड़ की मिले, बट एक्चुअल में लिमिट पाँच करोड़ की है ओनली। इसीलिए गूगल पे आर्टिकल या ब्लॉग के ऊपर हंड्रेड परसेंट रिलाई नहीं किया जा सकता, because वो पता नहीं है कि कितना पुराना ब्लॉग है, वो कब लिखा है और जिसने लिखा है उसकी एक्सपर्टीज़ क्या है, नहीं पता आपको, है ना। CHAT GPT, सी, ये CA GPT जो है इंस्टीट्यूट की तरफ से प्रिपेयर किया गया है, तो पहली बात तो एक रिलायबिलिटी आ जाती है इसकी इन्फॉर्मेशन के अंदर। दूसरा, यहाँ पर आपको ईजिली अवेलेबल हो जाती है वो सारी इन्फॉर्मेशन, आपको चार लिंक ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, जो क्वेश्चन आ रहा है डालो, आंसर लो। CHAT GPT मैं चार साल से यूज़ कर रहा हूँ जब से आया था, बट ये जो रिवॉल्यूशन है ना इसका, जो सीए इंस्टीट्यूशन ने यहाँ इंटीग्रेट किया है, I would really appreciate this, और इसको भी हम यूज़ करने वाले हैं, है ना। चलिए सर, अब चलते हैं डायरेक्ट Taxation की तरफ मूव करते हैं। डायरेक्ट टैक्स का जो जीपीटी है ICAI का, वो किस तरीके से यहाँ काम करेगा। इनकम टैक्स की कैलकुलेशन पूछ लेते हैं भाई। अच्छा स्लैब रेट बता दो ना सबसे पहले तो, स्लैब इनकम टैक्स रेट बता दो, इतना कंफ्यूज नहीं करते इसको। बताओ भाई, बताइए income tax rate for assessment year 2024 and 25 in both regime बताओ, इन बोथ रिजीम, ठीक है। बताइए sir, chat GPT income tax का रेट बताइए क्या है। ओल्ड रिजीम ढाई लाख तक एग्जाम्प्ट है, न्यू रिजीम तीन लाख तक एग्जाम्प्ट है, बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट। ओके चलिए, ढाई लाख तक नील, ढाई लाख से पाँच लाख पाँच परसेंट, पाँच लाख से दस लाख ट्वेंटी परसेंट, टेन लाख से अबाउट थर्टी परसेंट। सीनियर सिटीजन का अलग बताया है, सुपर सीनियर सिटीजन का अलग बताया, बिल्कुल सही है। न्यू टैक्स रिजीम गलत रेट बता रहे हो, पुराने रेट बता रहे हो, मतलब ये असेसमेंट ईयर ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव के रेट्स नहीं है, ये पुराने रेट्स बताए हैं इसने। अच्छा, new regime rate are old, please provide updated slab rate, है ना। आपको पता है ना ये पुराने वाले रेट्स हैं, नए वाले रेट्स नहीं है। नए वाले में थ्री लाख की बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है, थ्री लाख से सिक्स लाख, सिक्स लाख से नाइन लाख, वो न्यू वाली है। लेट्स सी, एक बार इसको सर्च करने देते हैं इसके डेटाबेस में क्या इसको मिलता है। नहीं मिल रहा भाई, नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, नो। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, अब हम इसको बताएंगे, अगर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है इसके पास अवेलेबल तो हम प्रोवाइड करेंगे new regime rate for A Y two thousand twenty four twenty five are as follows, है ना। अब मैं गूगल से कॉपी कर लेता हूँ, गूगल से क्यों लिखने में टाइम लग जाएगा ना भाई। न्यू रिजीम के रेट्स ये हैं, अबव थ्री लाख, एक मिनट, इनकम टैक्स की वेबसाइट से ही कर लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक कॉपी हो जाएगा। इनकम टैक्स रेट, ठीक है, देखते हैं अब इसको <laughs> समझ पाता है नहीं समझ पाता, मैंने तो बस कॉपी पेस्ट कर दिया। ओके ओके, ओल्ड रिजीम ढाई लाख तक नहीं लिया, ठीक है ठीक है, न्यू रिजीम में हाँ ओके ले लिया भाई। चलो, तो मतलब हमने इसको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की कि भाई आप पुरानी इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, ये नई इन्फॉर्मेशन है, इसने ले ली, ठीक है, डन हो गया सर। अब मुझको ये बताओ, chat GPT से एक क्वेश्चन पूछता हूँ, माई इनकम फ्रॉम बिजनेस डालता हूँ खाली, बिजनेस इज टेन लाख, क्या एनालिटिक्स वाली स्किल्स जो होती हैं वो परफॉर्म कर पाएगा ये? अगर मैं इससे ये पूछूं, मैंने इसको कैलकुलेशन बता दी, मैंने इसको रेट बता दिए, भाई ओल्ड रिजीम के रेट ये हैं, न्यू रिजीम में तू गड़बड़ कर रहा था, मैंने तेरे को ठीक रेट बता दिए। अब मैं तेरे को एक क्वेश्चन पूछता हूँ कि भाई मेरे क्लाइंट है जो बिजनेस करता है, बिजनेस में दस लाख का प्रॉफिट है उसका, कौन सी रिजीम बेटर है बताओ। My income from business is ten lakh, which income tax regime is better for me? Chat GPT बताइए। मी मियाऊं हो गया क्या? <laughs> नेवरदलेस, अरे भाई कम, अबे भाई जब बोल रहा हूँ कोई डिडक्शन नहीं है। <laughs> रिकैलकुलेट अज्यूमिंग नो डिडक्शन, ठीक है, को बिना डिडक्शन के मुझे बताना भाई। हम्म, अब बताओ, इनकम है टेन लाख की, ओल्ड टैक्स रिजीम में कैलकुलेट करो सबसे पहले, ठीक है, ओल्ड रिजीम में एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, one lakh twelve thousand five hundred, and new regime में, हाँ, अब ये थ्री लाख वाली स्लैब लगा रहा है, परफेक्ट। टोटल टैक्स कितना, सिक्सटी थाउजेंड। भाई मैं इसकी श्योरिटी नहीं ले सकता हूँ, वो आप कैलकुलेटर पे देखिएगा, बट न्यू रिजीम में सिक्सटी थाउजेंड टैक्स बता रहा है ये टेन लाख की इनकम पे। Without any deduction, the new tax regime is clearly more beneficial for you, resulting in a tax liability of sixty thousand compared to one lakh twelve thousand five hundred under old regime. Okay, sir, assume client having deduction of 80C for rupees one lakh fifty thousand and interest on home loan. मैं कुछ ज़्यादा ही एडवांस चीज़ें पूछ रहा हूँ, बट लेट्स चेक ना, यही तो टेस्ट हो रहा है भाई इसका। होम लोन कितना है?
Now calculate which regime is better. क्यों भाई ICAI, आप भी तो अपने बच्चों से डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछते हो ना, ये भी तो आपका बच्चा है, है ना, तो हमारी भी तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना, एक बार हमको भी तो मौका मिला है आपसे पूछने का, पूछते हैं। लेट्स सी क्या बनाया है आपने, देखते हैं। वैसे मुझे पसंद आया भाई, to be very frank. Deductions आपकी हो गई, एग्जम्पशन 10 लाख की इनकम है, ग्रॉस टोटल इनकम ये, डिडक्शंस आ गई, टोटल इनकम 650 हो गई, टैक्स निकाला तो 42,500, यहाँ नो डिडक्शन अलाउ है, 10,000 यहाँ 60,000 बनेगी भाई, यहाँ पर न्यू ओल्ड रिजीम आपकी बेटर होगी। बहुत बढ़िया analysis, I am impressed, I am really impress. चलिए बहुत बढ़िया यहाँ पर एनालिसिस निकाल के दिया। यहाँ पर ओल्ड रिजीम ये डिडक्शन को कंसिडर नहीं किया, बिकॉज न्यू रिजीम में आपको एटीसी की और होम लोन की डिडक्शंस नहीं मिलती हैं, ओल्ड रिजीम में मिलती हैं, तो इसने ओल्ड रिजीम में माइनस किया, टोटल इनकम 650 बनाई, उस पर टैक्स निकाला, एंड न्यू रिजीम में कोई डिडक्शन नहीं मिली, 10 लाख के ऊपर पूरा का पूरा टैक्स यहाँ पर कैलकुलेट किया गया। बहुत बढ़िया, मजा आया। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा किस तरीके से आपको ये CHAT GPT का जो इंटीग्रेशन है, सीए इंस्टीट्यूट का इंटीग्रेशन CHAT GPT के साथ में, वो किस तरीके से प्रैक्टिकली काम करेगा, आपके लिए किस तरीके से यूजफुल रहेगा। और भाई टैक्स ऑडिट से रिलेटेड अगर वीडियोस चाहते हो, 1000 लाइक चाहिए मुझे इस वीडियो के ऊपर, करवा दो, एक महीने का टाइम है। टैक्स ऑडिट की वीडियो यूट्यूब पे फ्री में भी लाऊंगा, पेड कोर्स का तो बाद में देखी जाएगी। अगर वीडियो पसंद आई है लाइक करना, नहीं पसंद आई है टैक्स ऑडिट की वीडियो चाहते हो तो भी लाइक करना और सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को। मिलता हूँ आपको अगले, अगले सेशन में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.